नीली आँखों वाले kamal kapoor हिंदी सिनेमा के एक बहुमुखी अभिनेता थे। उनके फिल्मी करियर की शुरुआत बतौर हीरो के रोल से हुई थी, लेकिन सफलताएँ मिली विलेन की किरदारों से।
दस लाख के माल से भरी स्टेशन वैगन थाना के पास जंगल में पहुँच चुकी है। तुम जाकर अपनी
kamal kapoor का जन्म 22 फरवरी 1920 को पेशावर में एक पंजाबी हिंदू परिवार में हुआ था। इनकी पढ़ाई लिखाई और परवरिश लाहौर में ही हुई थी। हालाँकि इनके चचेरे भाई पृथ्वीराज कपूर थिएटर किया करते थे। kamal kapoor रिश्ते में राज कपूर साहब के चाचा लगते थे। 145 में ही उन्होंने सुमन देवी से शादी कर ली थी, जिनसे उनके पाँच बच्चे, तीन बेटे और दो बेटियाँ भी थीं। kamal kapoor ने 1946 में फिल्म दूर चले से फिल्मी पर्दे पर दुनिया में कदम रखा। kamal kapoor ने करियर की शुरुआत में करीब 21 फिल्मों में हीरो का किरदार निभाया था, लेकिन उनमें से एक भी फिल्म नहीं चली।
होनहार वफादार इंस्पेक्टर सिन्हा की नहीं।
kamal kapoor हीरो बने रहना चाहते थे, पर हीरो के रूप में फिल्में पिट रही थीं। इसके बाद फिल्म आग में राज कपूर के पिता के रोल में kamal kapoor को खूब पसंद किया गया। साल उन्नीस सौ इक्यावन में kamal kapoor ने कश्मीर नाम से फिल्म बनाई और उन्नीस सौ चौवन में खैबर नाम से खुद को हीरो रख फिल्म बनाई, पर यह फिल्में भी बुरी तरह से फ्लॉप हुई। जब कुछ नहीं सूझा तब kamal kapoor ने विलेन बनने का फैसला किया। इस तरह kamal kapoor ने 60 के दशक में फिल्मी पर्दे पर खलनायक बनकर चमक उठे। बतौर विलेन वह पहली बार 1965 में आई फिल्म जौहर महमूद इन गोवा में नजर आए थे, लेकिन 2 अगस्त 2010 को kamal kapoor इस दुनिया को अलविदा कह गए।